हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम रिव्यू करेंगे एक अपकमिंग SME IPO जो कि 15 जनवरी से लेकर 17 जनवरी के बीच में ओपन रहेगा। Maxposure SME IPO, इसकी स्पेलिंग या तो कह सकते हैं Maxposure या Maxposure. तो ये SME IPO 15 से 17 जनवरी के बीच में ओपन रहेगा। इसकी जीएमपी बहुत ही अच्छी चल रही थी तो सोचा इस पर भी वीडियो बना दे क्योंकि काफ़ी डिमांड भी आ रही थी। तो सबसे पहले अगर इसके बात करें इसके ग्रे मार्केट के प्रीमियम की, तो इसका जो लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है 150% के आसपास का। पचास रुपये पर शेयर है, चार हज़ार शेयर्स का लॉट है, दो लाख रुपए जैसा हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज करीब करीब 150% जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। मिनिमम एक लॉट के अंदर एक लाख बत्तीस हज़ार रुपये हमें इन्वेस्ट करने पड़ेंगे रिटेल कैटेगरी के अंदर। और देखिए दोस्तों, जीएमपी के पूरे भरोसे नहीं रहना चाहिए, बाकी सारी चीज़ें भी देखिए, जीएमपी मैनिपुलेट हो सकती है, गलत भी हो सकती है, ये सिर्फ एक अंदाज़ा है, अंदाज़ा लेकर ही चले। बाकी जीएमपी के बेसिस पर कभी भी आप डिसीजन मत बनाइएगा। और दोस्तों आप कोई भी डिसीजन बनाए, अप्लाई करना है नहीं करना है, तो अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के बनाएं, अपने जो भी फाइनेंशियल एडवाइजर्स हैं उनसे सलाह लेकर बनाएं। और देखिए दोस्तों, बाकी सारी जीएमपी वगैरह चेंज होती रहती है, मैं आपको डेली अपडेट वगैरह देता रहता हूं, इसीलिए Telegram, WhatsApp चैनल, Instagram सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। और Free में Demat Account खुलवाना है तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। फिर दोस्तों बात करें इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में, तो कंपनी जो है सन 2006 के अंदर इनकॉर्पोरेट हुई थी, मतलब अपने सेक्टर के अंदर अब इसको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस भी हो गया है। ये company new age media, entertainment और एडवर्टाइजमेंट कंपनी है, जिसके अंदर क्या होता है कि अभी न्यू एज के अंदर ये इन फ्लाइट एंटरटेनमेंट, मतलब फ्लाइट के अंदर जो भी टीवीज़ वगैरह एलईडी लगी होती है उसके अंदर एंटरटेनमेंट के लिए ओटीटी वगैरह है या कुछ चैनल वगैरह है, चैनल चलाने होते हैं कि मूवी सॉन्ग वगैरह चलाने होते हैं, तो वो एंटरटेनमेंट का काम करती है। मतलब काफ़ी फ्लाइट से इसका कोलाबोरेशन वगैरह हो रखा है। और हालांकि आजकल तो देखिए मोबाइल वगैरह आ रखे हैं एंटरटेनमेंट के लिए, तो फिर फिर भी इसकी भी डिमांड रह सकती है। फिर इसके अलावा कंटेंट मार्केटिंग, मतलब जो भी कंटेंट वगैरह होते हैं उनकी मार्केटिंग वगैरह करना, डिजिटल मार्केटिंग जिसको बोलते हैं, मतलब वीडियोस वगैरह के थ्रू या या उनकी एडिटिंग वगैरह करवाना, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें इसके अंदर आती है। फिर उसके अलावा एडवर्टाइजिंग, जैसे प्रिंटिंग एडवर्टाइजिंग होती है, मतलब प्रिंटिंग मीडिया वगैरह, और उसके अलावा डिजिटल मार्केटिंग भी होती है, मतलब ऑनलाइन वगैरह ये मार्केटिंग जो चलती है, आप देख सकते हैं सोशल मीडिया वगैरह पर। और उसके अलावा ये डिजिटल कुछ प्रोडक्ट्स भी बनाती है, इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट्स भी है, और उसके अलावा ऐप्स वगैरह भी ये कुछ बनाती है। तो ओवरऑल जितना मुझे काम समझ में आया तो ठीक नज़र आ रहा है, मतलब नए टाइप का काम है, न्यू एज बिजनेस है, तो सेक्टर तो ठीक नज़र आ रहा है, पर इस सेक्टर के अंदर कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा है और बहुत सारी कंपनियां डिजिटल मार्केटिंग वगैरह, प्रिंटिंग मीडिया, एडवर्टाइजमेंट के अंदर है। फिर अगर फाइनेंशियली देखें 2021 से 2023 तक इसके फाइनेंशियल्स दिए गए हैं, तो अगर इसके एसेट्स देखें तो वो बड़े हैं साल दर साल। रेवेन्यू के अंदर भी ग्रोथ है, साल दर साल रेवेन्यू के अंदर ग्रोथ देखने को मिल रही है, बाईस से तैंतीस करोड़ रुपए हुए हैं। और इसके प्रॉफिट के अंदर भी साल दर साल ग्रोथ है, छत्तीस लाख से चार पॉइंट इकतालीस लाख करोड़ रुपए हुआ है।
और इसकी नेट वर्थ बढ़ी है साल दर साल। रिजर्व इसके हाथ में इकतीस करोड़ रुपए के हैं और इसके ऊपर डेट मतलब उधारी है चार पॉइंट बासठ करोड़ रुपए की। जो पैसे जुटाएगी उससे ढाई करोड़ रुपए का डेट पे करेगी। और उसके अलावा बात करें इसके हाथ में रिजर्व कैश है, इसका एनुअल प्रॉफिट भी अच्छा है, इस हिसाब से ये अपना डेट जो है पे कर सकती है। तो फाइनेंशियली तो स्ट्रांग नजर आ रही है। और इसका पी देखें तो बारह पॉइंट बयालीस का है और अपने जो भी पीयर कंपिटिटर्स हैं उनसे सही वैल्यूएशंस पर है, ज़्यादा महंगी नहीं है। आर ओ ई चौदह परसेंट की, आर ओ सी उन्नीस परसेंट की है, तो ये भी ठीक है। तो फाइनेंशियली और फंडामेंटली ठीक कंपनी नजर आ रही है। फिर दोस्तों इस IPO की डिटेल्स के बारे में बात करें तो पंद्रह से लेकर सत्रह जनवरी के बीच में ये IPO ओपन रहेगा और इसका IPO का जो प्राइस बैंड है इकतीस रुपये से लेकर तैंतीस रुपये के बीच में चार हज़ार शेयर्स का ये लॉट है। और इसका इश्यू साइज है करीब करीब बीस करोड़ रुपए से ऊपर का, पूरा का पूरा फ्रेश इश्यू है। कुछ उधारी चुकाने के अंदर, कुछ वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट के अंदर, मतलब जो भी अपनी कंपनी की ग्रोथ के लिए पैसा काम आएगा। और IPO के बाद प्रमोटर्स की हिस्सेदारी रह जाएगी इकसठ मतलब सिक्सटी वन परसेंट की। और इसकी जो लिस्टिंग डेट है वो है बाईस जनवरी को। तो ये हो गई पूरी IPO की डिटेल्स। अब सबसे मेन सवाल ये आता है कि क्या इस IPO में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो देखिए जनरली मैं तो पर्सनली SME IPO listing के लिए अप्लाई करता हूँ और एसएमई सेगमेंट थोड़ा सा रिस्की होता है, इसीलिए मेरा तो रहता यही रहता है कि भाई लिस्टिंग गेंस के लिए अप्लाई करो और एग्जिट हो जाओ। बाकी देखिए कुछ कुछ एसएमई कंपनीज अच्छी भी आती है जिसके अंदर आने वाले टाइम में बहुत अच्छी ग्रोथ भी होती है, तो ऐसी भी खूब कंपनीज आती है। तो इसीलिए मतलब रिस्क को ध्यान में रखते हुए आप डिसीजन बनाएं कि आपको होल्ड करना है या सेल करना है। ओवरऑल कंपनी तो ठीक नजर आ रही है। बाकी देखिए दोस्तों डिसीजन आप अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के बनाइएगा। मेरी तरफ से कोई भी अप्लाई करना या नहीं करना, बाय सेल का कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, इसे इन्फॉर्मेशन और एजुकेशन पर्पस के लिए वीडियो था। तो ये थे सारे आज के अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।